अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ masala bhindi fry बनाने की recipe, एकदम आसान और सिंपल तरीके से। तो आप इसको दाल चावल वगैरह के साथ भी बना के ना मतलब खा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो ये ना 250 ग्राम bhindi है, यानी पाव किलो bhindi है। तो इसको मैंने इस तरीके से ना लंबे लंबे साइज़ में काट लेंगे इसको। ये देखिए इस तरीके से मैं भी आप लोग को ना एक काट के दिखाऊंगी। देखिए इस तरीके से अगर आप लोगों को चाहिए तो आप इसको इस तरीके से एकदम लंबा लंबा भी बना सकते हैं, या इस तरीके से इसको बीच में से काट के ये थोड़े छोटे साइज़ का हो जाता, तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो अभी हम लोग पहले इसमें डाल देंगे कुछ सूखे मसाले। तो सूखे मसाले के लिए पहले मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी थोड़ा सा, यानी कि आधे चम्मच से भी कम है इसमें हल्दी। और मैं डाल दूँगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और साथ में डाल देंगे आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर, और साथ में डाल दूँगी धनिया पाउडर। मैं डालूँगी इसमें डेढ़ चम्मच। ये देखिए डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल दूँगी। और धनिया पाउडर डालने के बाद अभी मैं इसमें डाल दूँगी कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर इसमें हम लोग दो चम्मच डालेंगे। अगर आप लोगों के पास कॉर्नफ्लावर नहीं है ये, तो आप लोग इसमें चने का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, यानी बेसन का आटा। और अभी मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और साथ में डाल देंगे नमक। नमक आप अपने अंदाज़ के हिसाब से डालिए। तो मैं इसमें एक चम्मच इतना नमक ले रही हूँ बस। अभी इसको फिर हम लोग हाथ से क्या करेंगे, अच्छे से एकदम इसको हाथ से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से इसको पहले मिक्स कर लेंगे। तो मैं इसको ना अच्छे से मिक्स करने के लिए पहले इसको एक प्लेट में डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से प्लेट में डाल के मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फिर मैं इसमें डालूँगी जो चिकन सिक्सटी फाइव का मसाला रहता है रेडीमेड, कोई भी आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। तो चिकन सिक्सटी फाइव या मटन सिक्सटी फाइव या फ़िश फ्राई करने का कोई भी मसाला, फ्राई करने का जो भी मसाला ना रेडीमेड बाहर पैकेट मिल जाता है आराम से, तो बस वो इसमें दो चम्मच डाल देंगे। तो वो डालने से थोड़ा इसमें ना और थोड़ा मतलब एक्स्ट्रा मसाला लग जाता। तो बस इस तरीके से हाथ से मिला के इसको अच्छे से, ये देखिए इस तरीके से अच्छा एकदम मसाला लग गया था। तो बस अभी मैं इसको ना फ्राई कर लूँगी तेल को गर्म होकर। अभी इसको और कुछ नहीं करेंगे। तो मसाला भी एकदम अच्छे से लग गया था bhindi में। तो बस अभी इसको थोड़ा सा तेल डाल लेंगे कोई भी पैन वगैरह में। ये देखिए इस तरीके से मैं थोड़ा सा इसमें तेल डाल के फ्राई कर रही थी। अगर आप लोग चाहे तो इसको कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं। और इसको फ्राई करने के टाइम पे ना गैस को फास्ट में ही रखेंगे, स्लो में नहीं रखेंगे। अगर स्लो में रखेंगे तो ना bhindi इतना क्रिस्पी और अच्छे से फ्राई नहीं होगा, तो इसको फास्ट में ही रख के फ्राई कर लेंगे तो ये एकदम जल्दी भी फ्राई हो जाता। तो ये देखिए अभी इस तरीके से गैस को मैं फास्ट पे रख के इस तरीके से bhindi को थोड़ा थोड़ा करके डाल दूँगी और इसको फ्राई करके निकाल लेंगे। क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से जब थोड़ा क्रिस्पी होने लगे तो इस तरीके से हम लोग इसको उलट पुलट करके मिक्स करके आगे पीछे अच्छे से तल लेंगे और फिर इसको निकाल लेंगे ये अच्छे से। अगर आपको ज़्यादा एकदम क्रिस्पी नहीं पसंद है तो आप इसको हल्का भी फ्राई करके ना निकाल ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो आप इसको थोड़ा और क्रिस्पी होने तक तल सकते हैं और फिर इसको निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अभी एकदम अच्छे से फ्राई हो गया था तो बस अभी मैं इसको निकाल लूँगी। तो ये दाल चावल के साथ या कभी खिचड़ी के साथ इस तरीके से ना हम लोग इसको झटपट फ्राई करके खा सकते हैं। और ये इतना अच्छा रहता है फ्राई होने के बाद कि बच्चे भी ना इसको मतलब खा लेते, कोई भी नाटक वगैरह नहीं करते। तो बस इस तरीके से जितने भी थे और बाकी के वो भी हम लोग फ्राई करके निकाल लेंगे। तो एकदम आसान सिंपल सी recipe है, तो आप लोग भी इसको बनाइए, ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पकाइए, खाइए, खिलाइए और खुश रहिए। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।